दोस्तों, यदि आप एक एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आपका फ़ोन कभी न कभी लॉक ज़रूर हुआ होगा। आपके घर वाले से लॉक हो जाए, आपके भाई, माता, बहन, भाई, बाप, जितने भी घर के मेंबर हैं, किसी न किसी से फ़ोन एक बार गलती से ज़रूर लॉक हो जाता है। या फिर ऐसा होता है कि बच्चे जो है फ़ोन को अनलॉक करने के चक्कर में बहुत सारे रॉन्ग password डाल देते हैं, या आप ही password चेंज करने के चक्कर में खुद ही भूल जाते हैं कि हमने password क्या लगाया है। तो आपके सामने भी कुछ इसी तरीके के स्क्रीन आता होगा, इंटर password या पैटर्न पिन, कुछ भी इसी तरीके का आता होगा। लेकिन हम एक चीज़ इग्नोर कर जाते हैं दोस्तों, वो है क्या, यहाँ देखिए ध्यान से देखिएगा कि हम एक चीज़ इग्नोर कर जाते हैं, इमरजेंसी कॉल को। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों में ये मिथ है कि आपका जो इमरजेंसी कॉल है सिर्फ पुलिस इमरजेंसी मेडिकल कंडीशन में ही ये वर्क करता है। नहीं, इमरजेंसी कॉल एक्चुअल में बना था फ़ोन को अनलॉक करने के लिए। फ़ोन में कोई अगर गड़बड़ी हो जाए तो उसको इसी तरीके से रिजॉल्व किया जाए। ये एक प्रोसेस होता है जो कि डेवलपर हिडन करके रखते हैं, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप कभी फंस जाते हैं तो आप अपने खुद के फ़ोन को कैसे अनलॉक करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरे नाम है रवि वर्मा, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Mind Disk. और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के लिए लाते रहते हैं। तो चलिए यहाँ पर फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं किस तरीके से आप जो है अपने या किसी के भी फ़ोन को आप विदाउट डेटा लॉस कैसे अनलॉक कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, जब भी आपका फ़ोन लॉक हो, आपको क्या करना है, इमरजेंसी कॉल वाले ऑप्शन में चले जाना है। जी हाँ दोस्तों, इसी इमरजेंसी कॉल वाले ऑप्शन में आपको चल जाना है और यहाँ पे एक कोड ज़रूर इंटर करके आप देख लीजिएगा, स्टार है एट वन थ्री और हैज। ये कोड इंटर करते हैं, अगर वापस लॉक स्क्रीन की तरफ जाता है ना तो ये बहुत ही काम का है और समझिए कि लगभग 85% काम आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट प्रोसेस हम आपको बताने वाले हैं कि अब जो है यहाँ पे आपको डायल करना है स्टार हैज एट और डबल नाइन और हैज। क्या डायल करना है, स्टार हैज एट डबल नाइन और उसके बाद हैज आपको ज़रूर से ये डायल करना है, ठीक है। इस ऑप्शन को डायल करते ही आप जो है इंजीनियर मोड वाले पेज पे पहुंच जाएंगे। हालांकि बहुत बार हमने इस मोड का जिक्र किया हुआ है। तो वापस से आप जो है इंजीनियर मोड वाले पेज पे पहुंच जाते हैं, जहां पे जाने के बाद आपको मिलता है मैनुअल टेस्ट का। लेकिन मैनुअल टेस्ट से पहले हम सॉफ्टवेयर वर्जन पे जाएंगे, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में एंड्रॉयड 10 नहीं है तो ये काम नहीं करेगा। आपके फ़ोन में एंड्रॉयड 10, 11, 12, 30 ये सब होना चाहिए, लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए तभी काम करेगा। एंड्रॉयड 10 के नीचे ये काम नहीं करेगा।
बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि सर अगर हमारे पास एंड्रॉयड 9 8 7 है तो क्या करें। देखिए, जब भी हमारी वीडियो को आप स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे कॉर्नर पे एक ऑप्शन दिखाई देता है जिसको हम कहते हैं प्रोडक्ट टैग। प्रोडक्ट का ऑप्शन आता है, यहीं पे कोने पे कहीं पे होगा, वहाँ से किसी भी स्मार्टफोन को आप सेलेक्ट कीजिए। सबसे नीचे वाले पेज पे जाइएगा, एक दो एम बी का फाइल मिलेगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा, कंप्यूटर के थ्रू आराम से हो जाता है। और फिर आपका जो है तुरंत ही आप जैसे ही कंप्यूटर से अपने फ़ोन को निकालेंगे, आपका फ़ोन जो है अपग्रेडिंग में चला जाएगा और एंड्रॉयड 10 में वो शिफ्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको ये प्रोसेस करना है। सबसे नीचे में लास्ट में फैक्ट्री वर्जन आपको देखने को मिलता है, तो इसको हम कंटिन्यू यहाँ पे टैप करेंगे 8 से 10 बार, ये आपको करना ही करना है, ठीक है ना। अब इसको हमने यहाँ पे कर दिया, देन अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, बैक कर लेना है। बैक करते ही आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे मैनुअल टेस्ट आपको ढूंढिए और मैनुअल टेस्ट पे चल जाइएगा। सेकेंडरी ऑप्शन में आपको ज़्यादा दूर नहीं जाना है, सेंसर सेल्फ टेस्ट कैलिब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। अब हर फ़ोन में अलग-अलग तरह के सेंसर होते हैं, 5 6 7 8 9। हमारे फ़ोन में 3 सेंसर है, तो तीनों को स्टार्ट कर लीजिए। किसी एक का पास होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी ये मेथड काम करेगा। तो जब एक पास हो जाए, आप समझिए कि आपका फ़ोन जो है 100% अनलॉक हो जाएगा। आ, इसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए, अभी आपको यहाँ पे बैक कर लेना है। बैक करते ही अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, हम जायरोस्कोप की मदद लेंगे। यहाँ पे एक जायरोस्कोप है और जायरोस्कोप का हम यहाँ पे ग्राफ जो है यहाँ पे देख सकते हैं। रेड जहाँ पे है समझिए आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा थोड़ा आपको रेड भी दिख रहा होगा लाइनिंग में। बैक करेंगे और बैक करते ही फिर से हम फाइनली बैक करेंगे और सबसे लास्ट पेज, सबसे लास्ट पेज किसी भी फ़ोन में अदर्स का ही होता है। अदर्स वाले पेज में ही आपको चले जाना है और जाने के बाद ध्यान से देखिए, जिनका मेन बोर्ड वर्जन है, यहाँ पे मेन बोर्ड वर्जन आपको दिख रहा होगा, तो जिनका मेन बोर्ड वर्जन है उन्हीं लोगों को रीडिंग रीसेट पे क्लिक करना है। बाकी जिनका डेटाबेस है, सी पी एच है, उनको क्लिक नहीं करना है इस ऑप्शन पे, और ये पास भी होना चाहिए। चलिए बैक करते हैं। अभी यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीड राइट का। फर्स्ट टाइम पे रीड राइट पे आपको क्लिक करके ओके नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको जो है इस ऑप्शन में ओके नहीं करना है। बहुत सारे लोग हड़बड़ाहट में ओके कर देते हैं, बट आपको ओके नहीं करना है, कैंसिल कर देना है। और सेकंड टाइम जब इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और तब जाके आपको ओके करना है। तो ओके करते ही नीचे अगर आपको रॉन्ग पासवर्ड दिखा तो समझिए आपका काम बन गया, क्योंकि यहाँ पे राइट पासवर्ड आपको नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे हमारे स्मार्टफोन में अभी जैसे ही मैंने ये ऑप्शन किया उसके बाद कुछ नोटिफिकेशन वगैरह आना शुरू हो गए हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, बैक करेंगे। बैक करते ही अभी आपको क्या करना है, फिर से एक बार बैक करेंगे और यहाँ पे हमारा फ़ोन जो है सक्सेसफुली, जी हाँ दोस्तों देखिए सक्सेसफुली हमने अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर लिया है, वो भी विदाउट डेटा लॉस के साथ। ये देखिए लॉक स्क्रीन है और विदाउट डेटा लॉस यहाँ पे हमारा काम हुआ है, यानी कि बहुत अच्छी बात है।
तो आपके फ़ोन में भी अगर लॉक लग जाए और आप अनलॉक करवाना चाहते हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और प्यार भरा सपोर्ट बनाए रखिएगा। कोई दिक्कत हो नीचे मॉडल नंबर के साथ बेझिझक कांटेक्ट कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.